हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नैंसी स्तड़का आज हम बहुती टेस्टी स्नैक बनाने वाले हैं जिसे आप पार्टी में स्टाटर की तरह सर्व कर सकते हो या फिर शाम को चाय के साथ भी बना सकते हो तो इसके लिए मैंने फूल गोबी का एक फूल ले लिया है इसे अच्छे से दो कर सुखा लेंगे और फिर इन्हें छोटे छोटे टुकडों में कट कर लेंगे टुकडे कुछ छोटे कुछ मोटे कैसे भी कट करें क्यूकि हमें इन्हें ग्राइंड करना है मिक्सर जार में डाल कर इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है अब इसे एक बोल में शिफ्ट कर लेंगे अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन उबले हुए आलू आलू को अच्छे से उबाल कर ठंडा कर लें और फिर इन्हें मैश करके इसमें डालें इसके साथ मैं इसमें डालूंगी बारी कटे हुए हरी mirchi, बारी कटे हुए प्यास, हरा धन्या, एक चमज धन्या का पाउडर, फोड़े सी लाल मिर्ची अमचूर का पाउडर, नमक स्वात के अनुसार और दो से तीन चमज मैं इसमें बेसन आट कर रही हूँ बेसन के जगा आप कॉनफलार का यूज़ भी कर सकते हैं सबको अच्छे से मिला लेंगे और अब इसे हाथ से अच्छे से मिलाएंगे अब इसमें 4-5 चम्माच चावल का आटा एड़ करेंगे चावल का आटा डालने से नाश्ता हमारा बहुत ही क्रिस्पी वनेगा अच्छे से मिला लेंगे और अब थोड़ा सा हाथों में ओयल लगाने के बाद हम इसे शेप देंगे मतलब आपको जो भी शेप पसंद है उस शेप में आप सारा नाश्ता पहले रेड़ी करके रख लिए जैसे मैंने इसे ये वाली शेप दी है आप चाहें तो इन्हें पैटीस की शेप भी दे सकते हैं अब हम इन्हें गरम ओल में फ्राई करेंगे ओल को अच्छे से गरम कर लें और फिर मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन्हें फ्राई कर लेंगे पलटने के जल्दबाजी ना करें जब आपको लगे के ये नीचे से थोड़ा लाल होता हुआ दीख रहा है तब ही इन्हें पलटें तो अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे और फिर इन्हें निकाल लेंगे आप चाहें तो इसके अंदर गाजर, शिम्ला मिर्च, पारीक, पारीक काट कर भी डाल सकते हैं तो रेडी है हमारा फुल गोबी का क्रिस्पी नाश्ता मैंने इसे टोमेटो केचप और म्योनिस के साथ सर्फ किया है आप इसे हरी चटनी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको एक तोड के दिखाती हूँ बाहर से एक दम क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बना है एक बार आप इसे जरूर से ट्राई करें यह आपको बहुत पसंद आएगा तो अगर आपको मेरी यह आज की रेसिपी और वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू